नमस्कार दोस्तों, Indian overseas bank के शेयर में आज की ट्रेडिंग सेशन आप नोटिस करेंगे 5.38 परसेंट की क्लियर तेजी नजर आ रहे हैं। उसी के साथ में स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल भी बनाए। तो क्या यहाँ पे और भी ऊपर जाने का संभावना रहेगा या फिर यहाँ पे और भी गिरावट आ सकता है क्या? अगर ऊपर जाएगा तो क्या टारगेट देखने को मिल सकता है, अगर नीचे जाएगा तो क्या सपोर्ट लेवल रहेगा, सब कुछ इस वीडियो में क्लियरली समझने वाले हैं। तो इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक जरूर देखिएगा। सो दोस्तों, Indian overseas bank को डिटेल में समझने के लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ वीकली टाइम फ्रेम पर। जब हम चार्ट को वीकली टाइम फ्रेम पे नोटिस करते हैं तो आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि स्टॉक यहाँ से एक अप ट्रेंड में कंटिन्यू करता आपको दिखाई दे रहा है, राइट। तो एक अप ट्रेंड में कंटिन्यू करता दिखाई दे रहा है। और एक कंडीशन को अगर आप नोटिस करेंगे कि स्टॉक यहाँ पे पहले एक डाउन ट्रेंड में कंटिन्यू कर रहा था, उसको ब्रेक डाउन करके स्टॉक ऊपर बढ़ता हुआ देखने को मिला है। और स्टॉक यहाँ पे जो है हायर हाई हायर हाई बना के ऊपर बढ़ा है। हायर हाई से मेरा मतलब है कि प्रीवियस के रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कर रहे हैं, एक नया हाई क्रिएट कर रहा है, हायर हाई बना के स्टॉक ऊपर बढ़ रहा है, राइट। तो उसी के साथ साथ अगर आप नोटिस करेंगे स्टॉक अपना ट्रेंड लाइन को भी सपोर्ट लेके यहाँ पे ऊपर बढ़ता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। तो ये भी हमारे लिए पॉजिटिव साइन है, पॉजिटिव सिग्नल है। तो जब स्टॉक इस अपना जो रेजिस्टेंस लेवल आपको दिखाई दे रहा है पचास रुपया बीस इक्यावन रुपये बीस पैसा में है, जिसे स्टॉक इसको ब्रेकआउट करेगा तभी स्टॉक में तेजी आएगा। क्या टारगेट रहेगा ब्रेकआउट के बाद वो भी हम यहाँ पे समझने वाले हैं। दोस्तों थोड़ा सा और क्लैरिटी के लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पर। जब हम चार्ट को डेली टाइम फ्रेम पे नोटिस करते हैं तो यहाँ से भी आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि स्टॉक अप ट्रेंड में कंटिन्यू कर रहा है, वही ट्रेंड लाइन आपको क्लियरली यहाँ पे विजिबल हो रहा है। तो अभी के लिए स्टॉक के लिए जो रेजिस्टेंस लेवल आपको दिखाई दे रहा है, आपको नजर आ रहा है फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव, दूसरा रहेगा फिफ्टी वन पॉइंट टू। जब इस 51.2 को ब्रेकआउट करेगा तो क्या टारगेट रहेगा वो यहाँ पे हम समझने वाले हैं। दोस्तों उससे पहले एक बार मैं आपको सपोर्ट लेवल भी समझा देता हूँ। सपोर्ट लेवल रहेगा चालीस रुपये नब्बे पैसे का और एक रहेगा छत्तीस रुपये पचास पैसे में, जो हमने ऑलरेडी ड्रॉ करके रखे हैं, राइट। तो चलिए दोस्तों अभी हम समझते हैं कि हमारे लिए क्या टारगेट देखने को मिल सकता है। दोस्तों टारगेट को फाइंड आउट करने के लिए यहाँ से हम फिबोनाची का लेवल ड्रॉ करते हैं तो आपको दिखाई दे रहा है कि स्टॉक के लिए जो टारगेट आपको नजर आ रहा है, पहला टारगेट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे 59 पे नजर आ रहा है, दूसरा टारगेट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे रहेगा सेवेंटी टू बहत्तर रुपये सत्तर पैसा में रहेगा, और एक रहेगा दोस्तों यहाँ पे एट्टी सिक्स पॉइंट फोर में रहेगा, और नेक्स्ट रहेगा नाइन्टी फोर या नाइन्टी फाइव का। दोस्तों यहाँ पे आपके सामने मैंने आपको चारों टारगेट क्लियरली समझाया, सपोर्ट लेवल भी क्लियरली, एक सेकंड ये हट गया, सपोर्ट लेवल भी क्लियरली समझा दिया और स्टॉक की क्या कंडीशन है वो भी मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। फिर भी दोस्तों आपके मन में अगर कोई भी डाउट रह गया तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, आपकी छोटी सी लाइक मुझे एनकरेज करती है और भी अच्छे अच्छे स्टॉक को सिलेक्ट करके आपके सामने वीडियो प्रेजेंट करने के लिए। स्टॉक में दोस्तों बाय सेल होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है, वीडियो एजुकेशन पर्पज जब बनाया गया तो बहुत बहुत धन्यवाद।